यह वीडियो केवल दर्शकों को शिक्षित करने के लिए बनाया गया है, न कि कोई गैर कानूनी या अवैध क्रियाकलापों को दिखाने या सिखाने के लिए। हम अपने चैनल पर कोई भी ऐसी क्रियाकलापों को बढ़ावा नहीं देते हैं जिससे किसी व्यक्ति विशेष, संस्था, संघ या समुदाय को शारीरिक, मानसिक या धन संपत्ति का नुकसान हो। अतः दर्शकों से निवेदन है कि आप लोग वीडियो के किसी भी भाग का गलत तरीके से इस्तेमाल न करें। धन्यवाद।
हूँ आपका दोस्त और होस्ट अजय यादव और आप देख रहे हैं टेक सपोर्ट चैनल को। टॉपिक अपने थंबनेल टाइटल में देखा जाए आप लोगों ने सही गेस किया। आज का टॉपिक है व्हाट्सएप में एक नया फीचर है जिसका नाम है व्हाट्सएप पास की। ये बहुत ही कमाल का फीचर होने वाला है। सुनने में आपको लगेगा जस्ट एक आ, पास की की तरह ये काम करेगा और इसमें कुछ है नहीं, लेकिन इसमें बहुत कुछ है, बहुत कुछ आपको जानना समझना पड़ेगा। अगर ये सेटिंग आपने ऑन कर दिया है भूल से तो क्या सावधानी आपको रखना पड़ेगा, और अगर आपने ऑन नहीं किया है तो इसमें क्या ऐसा खास फीचर है जो आपको ऑन करना चाहिए। मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ वीडियो का लास्ट में इस फीचर से लेकर के, क्योंकि आप एक व्हाट्सएप यूजर है, एक छोटा सा मिस्टेक आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, पास की जो फीचर है व्हाट्सएप में ये मैं आपको दिखा दूँ। सबसे पहले यहाँ पे आएंगे, ऊपर में जो राइट साइड में कॉर्नर में थ्री डॉट्स है उसमें क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो मैं मार्क करके दिखा रहा हूँ उसमें क्लिक करेंगे सेटिंग वाले ऑप्शन में। इस सेटिंग वाले ऑप्शन में क्लिक करते ही जो सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा अकाउंट्स का जो सेक्शन है, अकाउंट वाला सेक्शन, यहाँ पे आएंगे और यहाँ आने के बाद जो सेकंड नंबर में ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है पास की, इस पास की को ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और एक ऑप्शन देगा यहाँ पे ईमेल एड्रेस, राइट। तो सबसे पहले आपको ईमेल एड्रेस डालना है, उसके बाद पास की फीचर का यूज करना है, राइट। तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम लोग क्लिक करके हम लोग ईमेल एड्रेस डाल लेते हैं। तो जैसा कि मैंने ईमेल एड्रेस डाल लिया है और यहाँ पे वेरीफाइड भी दिखा रहा है ग्रीन कलर में। आप जैसे ही ईमेल एड्रेस यहाँ पर डालेंगे तो एक ओ टी पी जाएगा आपके ईमेल एड्रेस में, वहाँ से ओ टी पी लेकर के आप इसमें पुट करेंगे तो ये वेरीफाइड हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं, मुझे चेंज नहीं करना, मुझे दिखाना था। तो सबसे पहला स्टेप होगा आपका ईमेल एड्रेस पे जाना और सेकंड बाद उसके बाद स्टेप होगा आपका यहाँ पे पास की पे जाना। तो मैं सब थोड़ा सा बता दूँ ईमेल एड्रेस क्यों यहाँ पे डाला गया। यहाँ देखिए ये जो ईमेल एड्रेस डाला जा रहा है, एक जगह और हम लोगों का ईमेल एड्रेस का व्यवस्था पड़ता है व्हाट्सएप में, उस ईमेल एड्रेस का काम होता है बैकअप लेने के लिए, और इस ईमेल एड्रेस का काम दूसरा है। इस ईमेल एड्रेस का ही पूरा खेल है इस पास की वाले सेक्शन में, राइट। अगर ये ईमेल एड्रेस जिस फ़ोन में लॉगिन होगा उस फ़ोन में आप व्हाट्सएप यूज कर रहे हैं तो ये पास की उसी फ़ोन में काम करेगा। सपोज़ करिए अगर आप कोई नया फ़ोन लिए हैं, आप इसी नंबर से व्हाट्सएप लॉगिन किए उस नए फ़ोन में, लेकिन उस नए फ़ोन में ये ईमेल आईडी जो आपने भी डाला यहाँ पे वो नहीं है, तो बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। क्या प्रॉब्लम क्रिएट करेगा मैं आपको लास्ट बताऊंगा, समझाता हूँ, ध्यान से समझिए। तो सबसे पहले पास की पे क्रिएट करेंगे और यहाँ पे क्रिएट ऑप्शन पर हम क्रिएट करेंगे, ठीक है, क्लिक करेंगे।
तो क्रिएट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने खुलेगा, राइट। आपका नंबर आएगा, नीचे ईमेल एड्रेस आएगा। देखिए नीचे में वही ईमेल एड्रेस आएगा जो आपने जस्ट अभी ईमेल एड्रेस वाले सेक्शन में डाला है, राइट, यही आएगा। अब आपको क्या करना है, कंटिन्यू क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। फिलहाल मुझे कंटिन्यू क्लिक करके नहीं बढ़ना है, इस पास की को एक्टिवेट नहीं करना है। क्यों नहीं करना मैं अभी आपको समझाता हूँ, लेकिन उसके पहले अगर आप लोग इस पास की को यूज़ करना चाहते हैं तो उसके पहले आपको पहले एक्टिवेट करना पड़ेगा गूगल से, क्योंकि ये गूगल के थ्रू लॉन्च किया गया है और गूगल और व्हाट्सअप टाई अप किया है इस फीचर के लिए। तो गूगल पर तो सिंपली जीमेल पे क्लिक करेंगे, उसी जीमेल में जाएंगे जो जीमेल को आपने भी व्हाट्सअप के उस सेक्शन में डाला था, तो उस जीमेल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे, और जो देखिए मैनेज your account लिखा हुआ है यहाँ पे, इस जगह में मैनेज your Google account लिखा हुआ है, यहाँ पे आएंगे। हम यहाँ पे इसलिए आ रहे हैं कि पास की वाले ऑप्शन को पहले एक्टिवेट यहाँ से करना पड़ेगा, तब आप व्हाट्सएप में वहाँ पे यूज कर पाएंगे। फिर बताएंगे उसको कैसे यूज करना है, उसका क्या यूज है और उसका क्या फ़ायदा और क्या नुकसान हो सकता है, सब समझाएंगे। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत इन्फॉर्मेटिव है, क्योंकि आप एक व्हाट्सएप यूजर है तो आपको देखना ज़रूरी है। तो इस पास की वाले ऑप्शन के लिए आपको यहाँ पे शायद मेरा अंदाज़ है यहाँ पे मिलेगा आपको सिक्योरिटी वाले सेक्शन में पास की वाला ऑप्शन मिलेगा। इसमें क्लिक करते हैं और यहाँ क्लिक करने के बाद स्क्रॉल अप करके आएंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा, देखिए पास की, यहाँ पे टू पास की दिखाई दे रहा है, राइट। यहाँ पास की पे क्लिक करेंगे तो आप लोगों का यहाँ पे एक्टिवेट नहीं रहेगा। मैंने ऑलरेडी एक्टिवेट कर दिया, जस्ट दिखाने के लिए समझाया है कि पास की को कैसे एक्टिवेट करते हैं पहले गूगल में, उसके बाद उसको व्हाट्सएप में यूज करेंगे। इसको यूज करने के लिए आपसे पूछेगा, इस तरह से कंटिन्यू करेंगे और अपने फिंगरप्रिंट या फेस लॉक से इसको ऑन करेंगे, या फिर आपका जो डिवाइस का लॉक है उससे खोलेंगे तो ये कंफर्म होता है कि आप ही इस डिवाइस के मालिक है, तब आपको पास की फीचर वाला यूज करने देगा। और मेरा पहले से एक्टिवेट है, देखिए एक्टिवेटेड दिखा रहा, लिख भी दिया है। अब ये क्या है, अब देखिए जो ईमेल आईडी, ध्यान से समझिए मैं समझा रहा हूँ आपको, जो ईमेल आईडी मैंने अभी व्हाट्सएप में डाला था वही ईमेल आईडी मेरा दो फ़ोन में लॉगिन है, एक रेडमी के फ़ोन में है, एक वीवो के फ़ोन में है। तो जो ईमेल आईडी मैंने व्हाट्सएप में डाला था वही ईमेल आईडी रेडमी के फ़ोन में भी है, वीवो फ़ोन में भी है। तो यहाँ पे दोनों फ़ोन को दिखा रहा है। अब ये दोनों फ़ोन ही मेरा पास की की तरह काम करेगा। कोई कोड, कोई नंबर, कोई डिजिट या कोई पासवर्ड आपको मैनुअली नहीं डालना है। पास की मतलब पास करने का चाबी। अब ये चाबी की तरह काम कौन सा कर रहा है, दो डिवाइस कर रहा है, मेरा रेडमी का फ़ोन और वीवो का फ़ोन, राइट। अब इस रेडमी के फ़ोन में अगर मेरा वही ईमेल आईडी लॉगिन है जो मैंने व्हाट्सएप में डाला था, और फ्यूचर में कभी मेरा व्हाट्सएप अकाउंट डिलीट हो जाए या कुछ हो जाए या बैन हो जाए, तो वापस अगर मैं रेडमी के फ़ोन में ही अगर व्हाट्सएप को लॉगिन करूं और वही ईमेल आईडी पहले से डाला हुआ है, तो मेरे फ़ोन में जब मैं व्हाट्सएप लॉगिन करूंगा तो उसमें ना ही कोई कॉल आएगा, ना ही कोई ओ टी पी आएगा, डायरेक्ट लॉगिन होगा।
ठीक है। अभी आप कंफ्यूज होंगे कि, कि कैसे पॉसिबल है, क्या नया लोचा है इसमें। तो लोचा यही है कि आपने इस सर्विस को यहाँ से एक्टिवेट किया है, उसके बाद जाके व्हाट्सएप में उस ऑप्शन को जैसे मैंने पिछले में दिखाया एक्टिवेट कर देना है। एक्टिवेट करने के बाद यहाँ पे जो भी डिवाइस दिखाई देगा, जैसे मैं अभी रेडमी दिखाई दे रहा है और वीवो दिखाई दे रहा है, तो फ्यूचर में जब भी मैं रेडमी के फ़ोन में व्हाट्सएप लॉगिन करूँगा और वही ईमेल आईडी इस फ़ोन में भी लॉगिन रहेगा तो कोई ओ टी पी नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि मैंने इस फ़ोन को ही पूरा एक पासकी के रूप में कन्वर्ट कर दिया है, तो इसके इसमें कोई भी ओ टी पी की आवश्यकता नहीं है और इस जीमेल में मेरा सब कुछ सेव हो जाएगा। जैसे हमारा आधार कार्ड में बायोमेट्रिक सेव होता है, राइट, तो हम लोग फिंगरप्रिंट लगाते ही सब चीज़ ओपन हो जाता है, अकाउंट वकाउंट सब खुल जाता है, क्योंकि उससे लिंक रहता है। तो सेम हमने वही काम इसमें भी कर दिया है, हमने यहाँ पे लिंक कर दिया है अपने दो डिवाइस को, किसके रूप में, पासकी के रूप में। अभी दोनों डिवाइस में, वीवो में या फिर रेडमी में, हम कभी भी व्हाट्सअप को लॉगिन करेंगे दोबारा तो इसमें कोई भी ओ टी पी या फिर फ़ोन कॉल्स नहीं आएगा, मतलब व्हाट्सअप की तरफ से ओ टी पी वेरिफिकेशन के लिए। क्यों? क्योंकि ये ऑलरेडी एक पासकी है, मैं इसको यूज कर रहा हूँ, मतलब ये ऑथेंटिक है और ये मेरा डिवाइस है। अब ऐसा क्यों लॉन्च किया गया है तो आपको समझते हैं। सबसे पहले ऐसा क्यों लॉन्च किया है, तो बहुत बार आपने देखा होगा कि आप किसी और के व्हाट्सएप को यूज करते थे अपने फ़ोन में, मतलब कोई चालाकी से या हैकिंग करके या मजाक में क्या करता था, उसके फ़ोन कॉल को फॉरवर्ड में लगाया था या फिर एस एम एस को डाइवर्ट कर दिया था, तो जो भी ओ टी पी उसको एस एम एस में आता वो देख के अपने फ़ोन में दूसरा कोई डालता और उसका व्हाट्सअप दूसरा कोई चलाता था लॉगिन करके। तो व्हाट्सअप ने ये प्रॉब्लम को समझा और एक पासकी वाला फीचर को ला दिया, गूगल के साथ मिलकर कंबाइन कर दिया। तो अब जब भी जिस डिवाइस को यहाँ पे पासकी बनाया गया है उसी डिवाइस में जब व्हाट्सअप लॉगिन होगा तो कोई भी ओ टी पी नहीं आएगा। अगर कोई दूसरा कोई अलग डिवाइस में आपके नंबर से लॉगिन करना चाहे तो उसके पास ओ टी पी या कुछ और फ़ोन कॉल्स का कुछ ओ टी पी नहीं जाएगा। तो उसके पास कोई चांस ही नहीं, चारा भी नहीं है कि वो दूसरा डिवाइस में उस व्हाट्सएप को लॉगिन कर पाए, राइट। इसलिए इस फीचर को लाया गया है बहुत इंपॉर्टेंट ढंग से। और इसका फ़ायदा आपको समझ में आ गया, लेकिन नुकसान ये है अगर इन दोनों डिवाइस में से कोई भी डिवाइस अगर आपके पास नहीं है, चोरी हो गया, खो गया, टूट गया, फूट गया, या फिर जो ईमेल आईडी आपने उस व्हाट्सएप में डाला है कोई भी कारण से ईमेल आईडी आपके पास नहीं है, तो फ्यूचर में वही व्हाट्सएप अकाउंट यूज करना आपके लिए बहुत महंगा होगा, आप नहीं कर पाएंगे यूज, प्रॉब्लम होगा, एक्सेस नहीं कर पाएंगे। तो इस सर्विस को, इस ऑप्शन को ओपन करने से पहले, मतलब चालू करने से पहले, एक्टिवेट करने से पहले दस बार आराम से सोच लीजिएगा कि इसको चालू करना है कि नहीं। तो यहाँ पे हमने इसको एक्टिवेट कर दिया है। अब हम लोग चलेंगे अपने व्हाट्सअप में उसी ऑप्शन में और यहाँ पे जाएंगे पास की वाले सेक्शन में और यहाँ पे create a passkey पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ ऐसा खुलेगा और सिंपली आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और आपका पास की कंफर्म एक्टिवेट हो जाएगा। लेकिन मुझे नहीं करना इसलिए मैं नहीं कर रहा हूँ। जैसे मेरा काम था आप लोगों को समझाना कि पास की क्या है, कैसे यूज करते हैं, इसका क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, बस समझना है। तो ये एक तरह से आप समझ लीजिए जो पास की है ये एक तरह से हमारा गूगल का टू स्टेप वेरिफिकेशन जो होता है उस टाइप में काम करता है। ये फ़ोन में आता है पॉपअप, उसमें क्लिक यस मारेंगे तभी डिवाइस में लॉगिन होगा, कहीं और नहीं तो नहीं होगा। लेकिन इसमें क्या है, उसे थोड़ा सा हट के है, ये पासकी की तरह है, एक फ़ोन पूरा पासकी में कन्वर्ट हो जा रहा है, पूरा का पूरा फ़ोन। उसी फ़ोन में अगर व्हाट्सएप आप लॉगिन करते हैं जिसको आपने पासकी बनाया है तो कोई ओ टी पी नहीं आएगा, डायरेक्टली लॉगिन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपने जीमेल आईडी डाला है और वही जीमेल आईडी फ़ोन में लॉगिन है और उस फ़ोन में आपका पासकी का सारा इन्फॉर्मेशन सेव है जिसको आप फिजिकली नहीं देख सकते हैं। जैसे ये एक बायोमेट्रिक की तरह काम करेगा, राइट, जैसे फिंगरप्रिंट करता है बायोमेट्रिक की तरह काम, ये भी जस्ट एक उस तरह से काम करेगा जिसको आप देख नहीं पाएंगे, लेकिन आपका इन्फॉर्मेशन जो है पासकी के रूप में इसी डिवाइस में सेव है और इसी ईमेल आईडी में सेव है। तो दो कॉम्बिनेशन चाहिए व्हाट्सएप को लॉगिन करने के लिए सही से, वही फ़ोन चाहिए और वही ईमेल आईडी चाहिए जो लिंक किया गया है, और उसी में जब आप व्हाट्सएप लॉगिन करेंगे तो कोई ओ टी पी नहीं आएगा, डायरेक्टली लॉगिन होगा। कोई और अगर आपके व्हाट्सएप को लॉगिन करना चाहे तो ओ टी पी तो आएगा ही नहीं फ़ोन नंबर में, क्यों? क्योंकि आपका ऑलरेडी पास की बना हुआ है, आपने डिवाइस बना कर रखा हुआ है, और पास की जब एक बार बन जाएगा एक डिवाइस में जब व्हाट्सअप यूज हो रहा है, अगर उसी को आप कोई लॉगिन करना चाहे ओ टी पी के सहायता से, तो ओ टी पी का आने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है और आपका व्हाट्सअप कहीं और लॉगिन नहीं होगा, ईजिली आपका व्हाट्सअप बच जाएगा और हैक नहीं होगा। तो ये फ़ायदे नुकसान कुछ थे, आप लोगों को समझना है, मैंने आपको समझा दिया। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो लाइक करना, चैनल पसंद सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए बाय, जय हिंद, धन्यवाद।